इस वीडियो में हम आपको BSc 3rd year का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं, skraup synthesis. Skraup synthesis आप देखेंगे तो एग्जाम में हर साल ये पूछा गया और पूछा गया है और या इस पर शॉर्ट नोट्स भी आता है कि write short notes on skraup synthesis, और अलग से भी मैकेनिज्म के रूप में इसका पूछा जाता है कि skraup synthesis क्या है, गिव इट्स मैकेनिज्म। तो इस वीडियो में हम आपको skraup synthesis क्या है उसका नोट्स भी देंगे और साथ में मैकेनिज्म कैसे करेंगे आप, आपको मैकेनिज्म में हर स्टेप बताने वाला हूँ। और यह skraup synthesis, skraup synthesis quinoline, quinoline बनाने की एक विधि है। skraup synthesis quinoline बनाने की एक विधि है। तो सबसे पहले skraup synthesis क्या है आप इसको जानिए, फिर इसका मैकेनिज्म आपको बताएंगे। तो skraup synthesis क्या है, देखिए skraup synthesis, when a mixture of aniline and glyceraldehyde is heated in the presence of sulphuric acid. हम मिक्सचर एनिलीन और ग्लिसरॉल का मिक्सचर लेकर उसको हीट करते हैं in presence of sulphuric acid, it means dehydrating agent and a mild oxidising agent nitrobenzene या आर्सेनिक पेंटाऑक्साइड। और हम यहाँ माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में नाइट्रोबेंजीन या आर्सेनिक पेंटाऑक्साइड लेते हैं। This reaction is exothermic and tends to become very violent. यह रिएक्शन एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और यह बहुत ज़्यादा वेरी वायलेंट होता है, मतलब डेंजरस। फेरस सल्फेट और boric acid to generally added to make the reaction less violent. उसमें हम फेरस सल्फेट या बोरिक एसिड इसलिए मिलाते हैं क्योंकि जो यह रिएक्शन वेरी वायलेंट होता है तो उस वायलेंट को रोकने के लिए, कम करने के लिए उसमें हम फेरस सल्फेट या बोरिक एसिड मिलाते हैं। और दिस, आप चाहे तो यहाँ पर एक लाइन नीचे लिख सकते हैं कि this reaction is called skraup synthesis, या, या आप लिख सकते हैं this is called skraup synthesis, यही skraup synthesis है, या this reaction is called skraup synthesis. आप इस तरह लिख सकते हैं, लिख लेंगे कि वेन, जब हम एनिलीन और ग्लिसरॉल के मिक्सचर को हीट करते हैं in presence of sulphuric acid और माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में नाइट्रोबेंजीन या आर्सेनिक पेंटाऑक्साइड लेते हैं, यह रिएक्शन एक्सोथर्मिक है और बहुत जल्दी यह रिएक्ट करके वायलेंट मतलब डेंजरस हो जाता है। और इस डेंजरस को रोकने के लिए हम फेरस सल्फेट या बोरिक एसिड को मिलाते हैं ताकि यह लेस वायलेंट हो। तो ये देखिए हम क्या लेते हैं, लेते हैं एनिलीन, एनिलीन, एनिलीन आपको पता होगा, आपने अपने प्रीवियस ईयर में पढ़ा होगा एनिलीन।
यह एन एच टू, आप कहीं पर भी लगा दीजिए एन एच टू, आप यहाँ यहाँ कहीं भी आप लगा लेते लगा सकते हैं एन एच टू। यह आपका एनिलीन है, एनिलीन, एनी एनिलीन। और इसको हम रिएक्ट कराते हैं किसके साथ, ग्लिसरल्डिहाइड। ग्लिसरल्डिहाइड मतलब ट्राईहाइड्रिक एल्कोहल या आपका glyceraldehyde C H two O H. ये क्या है, ग्लिसरल, ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल। यही आपका ट्राईहाइड्रिक एल्कोहल का एग्जाम्पल है, क्योंकि एक दो तीन, तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप है तो ट्राईहाइड्रॉक्स ट्राईहाइड्रिक हाइड्रिक एल्कोहल, या आप इन जनरल में इसको क्या कहेंगे, ग्लिसरॉल। इसको हम रिएक्ट करा ट्रीट करते हैं किसके साथ, in presence of sulphuric acid H two S O four, H two S O four के साथ, और कंसंट्रेशन सल्फ्यूरिक एसिड लेते हैं, कंसंट्रेशन सल्फ्यूरिक एसिड लेते हैं, हैं और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में नाइट्रोबेंजीन या आर्सेनिक पेंटाऑक्साइड लेते हैं, तब हमको जो मिलता है आइसोक्यूनोलिन। यह आपका आइसोक्यूनोलिन मिलता है। इसी को क्यूनोलिन, आइसोक्यूनोलिन नहीं, क्यूनोलिन केवल, क्यूनोलिन, क्यूनोलिन। अब चलिए इसकी मैकेनिज्म देखिए, यह इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में यही मैकेनिज्म ही पूछा जाता है इसका। तो सबसे पहले ग्लिसरल्डिहाइड, जो हमने ग्लिसरल्डिहाइड दिया उसको लेंगे। Glyceraldehyde undergo dehydration with sulphuric acid to give acrolein. इस ग्लिसरल्डिहाइड के को हम सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में ट्रीट कर देते हैं तो वहाँ से एल्कोहल निकल जा, जो एच टू ओ का मॉलिक्यूल होता है वो बाहर निकल जाता है। सबसे पहले आप ग्लिसरल्डिहाइड लेंगे, उसको ट्रीट कर देंगे किसके साथ, concentration H two S O four sulphuric acid. और यहाँ यह क्या करता है, डिहाइड्रेटिंग हाइड्रेटिंग एजेंट का कार्य करता है। जब इसके प्रेजेंस में ट्रीट कर देंगे तो आपको एक कंपाउंड मिलेगा acrolein, C H O C H double bond C H two, और यहाँ से दो मोल आपका एच टू ओ बाहर। यह आपका एक न्यू कंपाउंड बना जिसका नाम है एक्रोलीन। यह आपने बीएससी सेकेंड ईयर में पढ़ा होगा एक्रोलीन। अब इसी एक्रोलीन को, इसी एक्रोलीन को एनिलीन के साथ ऐड करेंगे, जो हमने ऊपर एनिलीन लिया है उसी एनिलीन को इस एक्रोलीन के साथ ऐड करेंगे। तो आप सबसे पहले एनिलीन लिखिए, यह आपका एनिलीन हमने ऊपर बताया था एनिलीन, यह आपका एनिलीन है। यहाँ पर नाइट्रोजन था, नाइट्रोजन को आप लिख लीजिए। नाइट्रोजन पर आप जानते हैं लोन पेयर होता है, लोन पेयर होता है तो उसके पास दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन यहाँ पर, एक हाइड्रोजन यहाँ पर।
प्लस हमने बताया कि यही एक्रोलिन इसके साथ ऐड करेंगे तो सी, आप देखिए यहाँ पर जानते हैं सी एच ओ में यह जो ऑक्सीजन है डबल बांड के साथ जुड़ा रहता है, तो उसको आप डबल बांड यहाँ पर दिखाइए और सिंगल बांड हाइड्रोजन को यहाँ पर, और सी एच है तो सी एच और यहाँ पर C H two, C H two है तो सी एच टू लिख डालिए, और डबल बांड है तो डबल बांड। इसके बाद, इसके बाद क्या करेंगे, अब री अरेंज करेंगे थोड़ा सा। देखिए यह वाला बांड यहाँ पर जाएगा तो यहाँ पर डबल बांड आ जाएगा और इस कार्बन पर क्या पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि यहाँ से बांड इस तरफ शिफ्ट किया तो कार्बन पर पॉजिटिव और यहाँ ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, इसके ऊपर निगेटिव चार्ज। अब देखिए यहाँ पर इस नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, लोन पेयर यहाँ इलेक्ट्रॉन की अधिकता है और यहाँ कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज यानी यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो यह नाइट्रोजन अपना लोन पेयर डोनेट करेगा और इसके साथ बांड बना लेगा। तो फिर से लिखिए इसी को, यह नाइट्रोजन आपका और इसके साथ यह हाइड्रोजन और इसके साथ वाला ये हाइड्रोजन को आप यहाँ पर नीचे लिख-, लिखिए। ये इसके साथ एक हाइड्रोजन था, एक हाइड्रोजन यहाँ पर, इसको यहाँ पर नीचे लिखिए। और कार्बन ने अपना इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट किया तो इसके साथ बॉन्ड बना लेगा C H C H two. Nitrogen ने अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो इसके ऊपर पॉजिटिव, और यहाँ पर सिंगल बॉन्ड, ये एक बॉन्ड ब्रेक हो गया, यहाँ पर चला गया तो सी एच सी एच, इसके बाद डबल बॉन्ड, क्योंकि यहाँ पर एक था, एक यहाँ से गया तो यहाँ पर डबल बॉन्ड, और यह कार्बन है तो कार्बन, हाइड्रोजन को यहाँ ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज, क्योंकि यहाँ से इसने इलेक्ट्रॉन लिया तभी तो यहाँ डबल बॉन्ड आया, तो इसके ऊपर निगेटिव चार्ज। अब क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, बस थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे। देखिए कैसे, यह आपका बेंजीन है तो आप इसको जस का तस लिखिए, ये आपका बेंजीन है, बेंजीन रिंग हो गया, और यहाँ पर नाइट्रोजन जुड़ा हुआ तो नाइट्रोजन को जोड़ दीजिए। जैसे जैसे यहाँ सब सबको जोड़ दीजिए। देखिए यहाँ पर इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, माने यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई इसके पास, तो हाइड्रोजन जो नाइट्रोजन है मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो यहाँ से यह इलेक्ट्रॉन अपना शिफ्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ शिफ्ट करेगा और यह एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा, और यहाँ पर यह ओ माइनस है तो यह एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा, तो यही ऑक्सीजन इसको पकड़ लेगा और ओ एच के रूप में बना लेगा। और इसके साथ एक हाइड्रोजन बचा हुआ है, एक तो निकल गया, एक हाइड्रोजन यहाँ, तो एक हाइड्रोजन को आप यहाँ पर दिखाइए। और यह कार्बन सी एच टू है तो सी एच टू यहाँ पर single bond C H double bond carbon, और इसके साथ हाइड्रोजन था, और यहाँ पर ओ एच हो जाएगा, ओ एच, क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव था तो यहाँ से एक गया तो यहाँ पर ओ एच आ गया। यही आपका एक कंपाउंड है, यह एक इंटरमीडिएट है, इसके लिए इसका नाम नहीं है, यह एक इंटरमीडिएट बनता है। तो हमने आपको बताया कि स्टेप सेकेंड में acrolein adds to aniline, acrolein में यही एनिलीन एड्स हुआ और टू गिव ए, ए एक अनस्टेबल कंपाउंड है, इसके लिए इसका नाम नहीं है। अब यही ए आपका रिएक्ट करेगा किसके साथ, आगे देखिए। अब जो आपका ए कंपाउंड में बना है स्टेप थर्ड में, ए कंपाउंड में undergo ring closure in the presence of sulphuric acid to form one two dihydroquinoline. जो आपका ए प्रोडक्ट बना था अनस्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड, उसी को हम सल्फ्यूरिक क्लोराइड से ट्रीट कर देंगे तो हमारा रिंग वहाँ से जो है वो एच टू ओ निकल जाएगा और रिंग क्लोजर हो जाएगा। देखिए कैसे आपका जो बना था एक कंपाउंड, उसको लिखिए पहले, या आपका एक कंपाउंड यही था, यहाँ पर नीचे आप लिख लेंगे ए कंपाउंड, यहाँ पर नाइट्रोजन था और नीचे हाइड्रोजन था और यहाँ पर सी एच टू था, सी एच टू, और यहाँ पर सी एच, यहाँ पर डबल बांड था, यहाँ पर सी एच और यहाँ पर देखिए ओ एच था, ओ एच था ना। और देखिए इस आपको पहले से पता होगा कि इन सभी जगह कार्बन के पास क्या है, हाइड्रोजन है, तो यहाँ पर हिडन हाइड्रोजन है, तो आप उस हाइड्रोजन को यहाँ पर दिखाइए। और इसको हम ट्रीट करते हैं किसके साथ, कंसंट्रेशन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, H two S O four, H two S O four के साथ ट्रीट करते हैं। तब यहाँ से वाटर मालिक्यूल, यहाँ से देखिए water H two O molecule जो है बाहर निकल जाता है, तो आपका यह रिंग इसके इस बेंजीन रिंग के साथ यह कार्बन की रिंग जुड़ जाती है। देखिए कैसे, यह आपका नाइट्रोजन इसके साथ यहाँ पर हाइड्रोजन, यह कार्बन सी एच टू, यह carbon H double bond C H, यहाँ से यह निकल गया और इसके साथ यहाँ पर बॉन्डिंग हो जाती है। देखिए देखिए यह सी एच है जो, इस सी एच को हम यहाँ पर लिख दे तो आपको कोई दिक्कत, इस सी एच को थोड़ा सा हमने इधर लिख दिया आपको दिखाने के लिए कि रिंग कैसे क्लोज हुआ, या डबल बॉन्ड आप इसके साथ दिखाइए, ये हम आपको दिखाने के लिए ऐसे दिखा रहे हैं। और यहाँ से यह इस तरह से बॉन्ड बन जाएगा, इसके साथ रिंग क्लोज हो जाएगी। यही आपका बनता है वन टू डाई हाइड्रोक्विनोलिन। आप यहाँ पर नाम लिखेंगे one two di hydro quinoline, one two di hydroquinoline. अब स्टेप फोर में यही आपका अंतिम स्टेप है। अब one two dihydroquinoline undergo oxidation with nitrobenzene to finally yield quinoline. ये इसी के अंदर हम जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ट्रीट कर देंगे, उसके बाद हमारा प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो आप उसको लिखिए, यह आपका बेंजीन, यहाँ पर आपका या हाइड्रोजन यहाँ पर या C H two, C H two, इस सी एच टू को अब आपको देखिए उसी तरह से हम लिखिए यहाँ पर सी एच और यहाँ पर डबल बांड है, डबल बांड हम यहाँ पर यदि इस तरह लिखें, इस तरह लिखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ डबल बांड है और यहाँ पर सी एच है कार्बन, इतना तो आप समझ ही रहेंगे कि सी एच यहाँ पर सी एच है, सी एच है और सी एच टू। और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी आप हटा सकते हैं सी एच को। इसको हम ट्रीट करते हैं किसके साथ, जो हमने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया nitrobenzene C six H five N O two, यह एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह कार्य करता है। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो यहाँ से हमको एक ऑक्सीजन मिलेगा, नेसेंट ऑक्सीजन। अब देखिए क्या होगा, ये अब इसका ऑक्सीजन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यहाँ यूज करने का मतलब कि यहाँ इसका या तो ऑक्सीजन इसमें जुड़ जाए, या आप जानते हैं कि ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन जुड़े या हाइड्रोजन बाहर निकले, तो यही हाइड्रोजन यहाँ से, एक हाइड्रोजन यहाँ से और एक हाइड्रोजन यहाँ से कंप्लीट रूप से रिमूव हो जाता है। आप जानते हैं कि ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीजन जुड़े या हाइड्रोजन बाहर निकले, उसी को ऑक्सीडेशन कहते हैं। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन यहाँ से, एक हाइड्रोजन यहाँ से बाहर निकलेगा और एक ऑक्सीजन यह एच टू ओ के रूप में यह बाहर निकल जाएगा। और यहाँ पर सी एच, आप यहाँ पर सी एच दिखाना जरूरी है नहीं, आप यहाँ पर सी एच आपको दिखाना नहीं, आप यहाँ पर लिख दीजिए। यहाँ डबल बांड था, यहाँ डबल बांड, यहाँ नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन जब यह बाहर जाएगा तो नाइट्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन इसके साथ ले लेगा, तो नाइट्रोजन का लोन पेयर यहाँ पर और यहाँ पर, और यह, यह भी यहाँ पर, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलेगा तो एक हाइड्रो, एक हाइड्रोजन को देखिए जाएगा जब बाहर तो वो अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखा जाएगा तो यहाँ डबल बांड, यहाँ डबल बांड, यही आपका क्या है Quinoline, Quinoline, और आपका यह फाइनली प्रोडक्ट मिल गया। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपसे मिस ना हो।